नमस्कार दोस्तों, study service online coaching academy में स्वागत है। मैं स्वाति और आज जो है बीएड का आपका जो नेक्स्ट टॉपिक है पीजीटी के लिए जो B.ED Portion आपका आने वाला है उसके रिगार्डिंग जो है मैं आपको टॉपिक ले आई हूँ। और बहुत दिनों से आप कमेंट कर रहे थे, आपने देखा होगा तीन चार दिन से जो है हमारी क्लासेस नहीं हो पा रही थी क्योंकि घर में जो है कुछ मिस हैपनिंग हुई थी जिसकी वजह से जो है हम क्लास नहीं ले पा रहे हैं लाइव आपकी। सो, चलिए आज जो है मैंने आपके लिए क्लास रिकॉर्ड कर दी है ताकि आप जो है अच्छे से इसको अपने टॉपिक को प्रिपेयर कर सके। तो अगर आप कर रहे हैं Online coaching की आ, मतलब आप चाहते हैं, सर्च कर रहे हैं तो आप हमारे इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे पास जो है ऑफर चले हुए हैं तो आप देख सकते हैं इसमें पीजीटी पेपर वन के लिए, पटवारी के लिए, एचपी पुलिस के लिए, टेट ऑल स्ट्रीम हमारे पास रहते हैं कोर्सेज, कमीशन के, JBT arts, medical, non medical, इन सब में जो है आपको जो है ढेर सारे ऑफर्स के साथ आप इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही साथ में जो है बीएड से रिलेटेड जो आपका ये पीजीटी में जो आपका बीएड से रिलेटेड पोर्शन है ये आपको मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रही हूँ। और साथ में जो है इसके लिए टेस्ट सीरीज आप परचेज कर सकते हैं ओनली नाइनटी नाइन रुपीज में। चलिए तो मैं आपको थोड़ा सा ये बता दूं कि देखिए ये है मेरे पास सिलेबस आपका और इसमें जो है हमने दो यूनिट कर ली हुई है, थर्ड यूनिट हमारी चल रही है अभी। आप सभी को पता है कि थर्ड यूनिट जो है हमारी चल रही है और इसमें जो है थर्ड यूनिट में हमने जो है काफी टॉपिक कर लिए हुए हैं। दो टॉपिक हमारे बचे हैं, यानी कि आज एक करवा दूंगी, उसके बाद एक टॉपिक आपका बचेगा। Then उसके बाद मेरे पास यहाँ पे जो है आपकी लास्ट यूनिट है जिसमें हमारे पास तीन इन्होंने बता रखे हैं, बट ये तीन तो उन्होंने तीन लाइंस में आपको तीन टॉपिक दे दिए हैं, बट ये तीन नहीं होंगे, ये ज्यादा ही बनेंगे क्योंकि जब हम क्लास करते हैं तो बहुत सारी चीजें होती है उसमें, एक एक वर्ड से ही टॉपिक एक एक टॉपिक बन जाता है ना। तो चलिए मैं पूरी कोशिश करूंगी कि जब तक मैं घर जाऊं या जैसे आप सभी को पता है मैंने पहले ही बता दिया कि मिस हैपनिंग हुई है, तो अगर मैं घर जाती हूँ क्योंकि सर तो चले गए हैं उसकी वजह से आपकी क्लास नहीं हो पा रही है, तो जब तक मैं जाती हूँ तब तक मैं चाहती हूँ कि मैं आपके टॉपिक जो है आ, काफी टॉपिक आपके कंप्लीट करवा दूं, है ना। चलिए तो फिलहाल हम स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक और आपने पेशेंस बनाए रखे उसके लिए thank you so much. और इसी तरह से जो है आप थोड़ा पेशेंस बनाए रखे, आपको सब चीजें मिलती रहेगी टाइम टू टाइम। तो आप ये टेस्ट सीरीज ले सकते हैं अगर आप लेना चाहते हैं पीजीटी से रिलेटेड जो है, अगर आपका B.ED Portion आप टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो ओनली नाइनटी नाइन रुपीज में है। और जेबीटी कमीशन का भी हमारा नया बैच स्टार्ट हो चुका है, यानी कि उसकी एडमिशन स्टार्ट हो चुकी है, जल्दी उसकी क्लासेस लगने वाली है, एनरोल हो रहे हैं स्टूडेंट, आप होना चाहते हैं तो हो सकते हैं। चलिए तो आज का टॉपिक जो है हमारा टॉपिक का नाम है मेथड Of Teaching, कि टीचिंग के जो है कौन कौन से मेथड है या ढंग है। वैसे तो टीचिंग के बहुत सारे मेथड होते हैं, है ना। अच्छा, अब हम देखते हैं कि टीचिंग के मेथड हम क्यों पढ़ते हैं। तो जब आपको एक स्टूडेंट को पढ़ाना है तो आपको पहले खुद भी पता होना चाहिए कि आप कौन-कौन से ढंग से जो है उनको समझा सकते हैं।
चलिए तो आगे जो है इनको डिटेल में देखते हैं एक एक करके कि कौन कौन से हमारे मेथड है। तो सबसे पहले टॉपिक को स्टार्ट करूँ इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो आपका मेथड वर्ड है है ना, जिसके बारे में हम आज बात कर रहे हैं, तो ये जो है ये मेथड जो है लैटिन वर्ड है आपका मोड, वहाँ से लिया गया है। और मोड का मतलब होता है way in education, it means the mode in which the material is communicate from the teacher to the pupil. Simple भाषा में समझाती हूँ कि ये जो है, जो आपका ये सिंपल इतना याद रखना है आपने पहले कि जो मेथड है वो वर्ड है लैटिन वर्ड के मोड से लिया गया है, ठीक है। कौन से वर्ड से? मोड से लिया गया, जिसका मतलब क्या होता है? जिसका मतलब तरीका होता है, वे होता है, या फिर कहे ढंग होता है। किस चीज को? कि एक टीचर जो है अपनी बात को किस तरह से कम्युनिकेट कर रहा है एज अ स्टूडेंट के साथ, ठीक है। एज अ टीचर जो है स्टूडेंट के साथ जो है कैसे कम्युनिकेशन कर रहा है, अपनी बात को कैसे वो स्टूडेंट को समझा रहा है, तो वही क्या है आपका मेथड होता है। जैसे बहुत सारे आप, जैसे आपने देखा होगा, मान लो आपको पेंटिंग करनी है या फिर आपको, आप सोच लीजिए आपको स्टिचिंग ही करनी है, तो आप ये अंदाजा लगा लेते हैं कि आपको कौन-कौन से स्टाइल से जो है आप स्टिचिंग कर सकते हैं। या फिर आपको मान लो पेंटिंग करना बहुत पसंद है तो आपके दिमाग में आ जाता है कि हाँ हमारे पास टूल्स होते हैं बहुत सारे और हम उन टूल्स का यूज करके क्या करते हैं, पेंटिंग कर लेते हैं, अपनी पेंटिंग को बहुत ही अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। उसी तरह से आपको टीचिंग, टीचर तो बन गए हैं आप, लेकिन अपनी टीचिंग के अंदर की जो आपकी कला है, आपकी जो आर्ट है, आर्ट ऑफ टीचिंग है आपकी, उसको आप किन तरीकों से जो है स्टूडेंट तक पहुँचा सकते हैं, किस तरह से अपनी बात को जो है आप समझा सकते हैं, वही आपका मेथड होता है। चलिए बिल्कुल आसान शब्दों में था, तो ये आपको क्लियर हो गया होगा कि मेथड एक्चुअल में होता क्या है। तो एक वे है, यानी कि एक ढंग है, एक रास्ता है। फिर हम बात करते हैं यहाँ पर डिफरेंट टाइप ऑफ, सॉरी तो रुकिए पेन ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम बात करते हैं डिफरेंट टाइप की टीचिंग और techniques which can be the, जिनको हम यूज करते हैं अपनी टीचिंग के अंदर। तो कौन कौन से मेथड है? तो चार जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके फोर यहाँ पे मेथड है। कौन कौन से हैं? टीचर सेंटर्ड मेथड हो सकता है, यानी कि अध्यापक पर ही केंद्रित जो है आपका तरीका हो सकता है। दूसरा लर्नर सेंटर हो सकता है, सीखने वाले पे हो सकता है केंद्रित। फिर है कंटेंट फोकस्ड हो सकता है। फिर इंटरैक्टिव पार्टिसिपेटिव मेथड हो सकता है। तो ये चार जो है मेन मेथड है आपके इन्हीं को जो है हम एक एक करके जो है अलग अलग इसमें जितने भी मेथड आते हैं उन सबको डिटेल में करेंगे अभी। चलिए तो सबसे पहले जो है हम देख लेते हैं इन्हीं सभी के अंदर जो है कितने टाइप के मेथड आते हैं। तो मैं जो आप वैसे तो डिफरेंट टाइप के मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं, बहुत सारे मेथड है, ठीक है? लेकिन मैं आपको ट्वेंटी मेथड्स आप बताने वाली हूँ। टेन मेथड आज डिस्कस कर लेंगे आज की क्लास में। वैसे तो इम्पोर्टेंट टेन ही है आपके, ठीक है? आप टेन कर लेंगे तो हो जाएगा, लेकिन आपके मन में डाउट ना रहे तो टेन आज कर लेंगे, टेन कल की क्लास में देख लेंगे हम, ठीक है? सबसे पहले स्टोरी टेलिंग मेथड, फिर है text book method, lecture method, demonstration method, tutorial method, question answer method, discussion method, seven ये हो गए। और फिर है आपका ह्यूरिस्टिक मेथड, फिर है डिस्कवरी मेथड, प्रोजेक्ट मेथड। अब देख सकते हैं यहाँ पे रोल प्ले एंड मेथड आपका, फिर brainstorming method, play way method, है ना, मैनिस्टर आपका जो है मोनेस्ट्री मेथड। तो ये सब मेथड आते हैं। देख सकते हैं Dalton method, inductive method, deductive method आपका, analysis, synthesis method, problem solving method, drill method. तो ये ट्वेंटी के ट्वेंटी मेथड्स हैं आपके। इसमें जो है एक एक करके जो है अब हम देखेंगे। सबसे पहले मैं साथ साथ में यही समझाती चलती हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं बात करती हूँ आपके स्टोरी टेलिंग मेथड की। स्टोरी टेलिंग मेथड की अगर हम बात करें, यानी कि जो आपकी क्या कहते हैं हिंदी में कहानी कथन विधि, क्या कहते हैं इसे, कहानी कथन विधि। तो आपने बचपन से ही जो है अपनी दादी नानी से जो है कहानियां सुनी होंगी, है ना। आप क्या करते थे बचपन में, आपको दादी नानी जो है सब कहानियां सुनाया करते थे, वही है ये। क्या मेथड था, स्टोरी टेलिंग मेथड, है ना। या फिर हम बच्चों को क्या करते हैं, छोटे बच्चों को हम कहानियां सुनाते हैं। टीचर भी क्या करते हैं, प्राइमरी स्कूल तक आपने देखा होगा छोटी छोटी कहानियां सुनाते हैं हम बच्चों को। या फिर हम कहें कि जब बच्चे जो है आंगनबाड़ी में पढ़ते हैं तब भी हम क्या करते हैं, उनको कहानियां सुनाते हैं, घर में भी सुनाते हैं, सबने सुनी भी होंगी, मैंने भी सुनी है, आपने भी सुनी है, है ना। हो सकता है वो मोलैरिटी से रिलेटेड हो, हो सकता है वो डरावनी कहानियां हो, आपको डराने के लिए सुनाई जा रही हो ताकि आप शांत रहें, है ना, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ऐसा होता है, अलग अलग कहानियां सुनते हैं। कई बच्चों को कॉमिक्स दी जाती है पढ़ने के लिए ताकि वो क्या कर सके, उन कहानियों को समझ सके, है ना, उनके मीनिंग को जो है पढ़ के जो है समझ सके। अब ये जो है इसकी मेरिट्स भी हो सकती है, डीमेरिट्स भी हो सकती है, यानी कि इसके लाभ भी है, हानियां भी है। तो अगर यहाँ पे मैं बात करूँ स्टोरी टेलिंग मेथड की, तो इसके जो मेरिट्स हमें देखने को मिलती है, क्या मिलती है, एक तो वो फोकस्ड होती है, है ना, या फिर कहे फोकस किया जाता है इसमें, या फिर कह सकते हैं कंसंट्रेशन पे आधारित होती है।
कंसंट्रेशन आधारित होती है है ना? दूसरा अगर इसमें हम देखें तो इसमें जो है दूसरा हमारी इमेजिनेशन से रिलेटेड है, इस साइड हो जाती हूँ। इमेजिनेशन से रिलेटेड है, इसमें हमारी क्या की जाती है, कई बार ऐसी कहानियाँ सुनाई जाती है जिससे हमारी जो इमेजिनेशन है वो भी क्रिएट हो जाती है, ठीक है। बच्चे को अगर हम कोई कहानी सुना रहे हैं, अचानक से बच्चा उस चीज को जो है, मान लो परियों की कहानी सुना रहे, तो बच्चा परियों के बारे में सोचना शुरू कर देता है, है ना। या फिर मान लो हम जो है उसे पढ़ने के लिए कॉमिक्स भी दे रहे हैं, तब भी बच्चा क्या करता है, उस कहानी को पढ़ के इमेजिनेशन जो है अपनी क्रिएट करता है। तीसरा जो है हमारे पास वो है आपका वोकेबलरी, ठीक है। बच्चे की क्या होती है इससे, वोकैब जो है, वोकेबलरी जो है वो क्रिएट होती है, ठीक है जी। फोर्थ अगर देखें तो ये कहानियाँ जो है आपकी हो सकती है किसी लीडर से रिलेटेड हो, है ना, हो सकता है, या फिर आपकी जो है लीडर के अलावा जो है आपकी और भी बहुत सारी चीजें, अलग-अलग कहानियाँ होती हैं। मैंने कहा मोलैरिटी से रिलेटेड भी हो सकती है, या फिर आपके कोई साइंटिस्ट है उनसे रिलेटेड है, तो एक्सेट्रा ये सब चीजें हो सकती हैं आपकी कहानियों में। तो ये है आपका कहानी से रिलेटेड मेथड। तो I hope कि आपको जो है स्टोरी टेलिंग मेथड जो है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आ, इससे जो है हम बच्चे को जो है इंटरेस्ट क्रिएट करते हैं, है ना, बच्चा, ताकि बच्चा पढ़ाई में जो है रुचि अपनी जो है बना सके और उसे पढ़ने में चीजों को मजा आए, सुनने में मजा आए, है ना। तो इंटरेस्ट क्रिएट करने के लिए हम ये मेथड का यूज करते हैं। चलिए लिख लिया होगा। उसके बाद हमारे पास जो आता है नेक्स्ट मेथड आता है टेक्स्ट बुक मेथड। तो टेक्स्ट बुक मेथड की अगर बात करें तो ये आपके जो है टेक्स्ट बुक पर आधारित है, साइकोलॉजी साइकोलॉजिकल एम्फेसिस पे आधारित होता है, यानी कि हम बच्चे को जो है मानसिक रूप से समझ करके जो है हम उसको इस तरह की किताबें बनाते हैं, इस तरह से आप टेक्स्ट जो है यानी कि किताबों को कह सकते हैं आप बुक्स बनाते हैं जो उनकी एज के अकॉर्डिंग हो, जो उसकी मेंटल एबिलिटी के मेंटल एबिलिटी के अकॉर्डिंग हो, ताकि बच्चे जो है, एक मिनट रुकेंगे, लिखने में कई बार दिक्कत हो जाती है ना, गलत लिख दिया मैंने, रुकिए। मेंटल एबिलिटी मेंटल एबिलिटी को ध्यान में रख के ही जो है चीजें की जाती है। तो चाहे आप जो है देखिए यहाँ पे एनसीईआरटी की किताबें ले लो, बच्चे की मेंटल एबिलिटी के अकॉर्डिंग ही रखी जाती है कि फर्स्ट क्लास में कौन सी पढ़ानी है, सेकंड में कौन सी। दूसरा ये भी ध्यान रखा जाता है कि बच्चे को जो है इंटरेस्ट क्रिएट हो, है ना, बच्चे को क्या हो उसमें इंटरेस्ट क्रिएट हो। और आजकल की जो टेक्स्ट बुक आ रही है उसमें बहुत ही ऑटोनॉमी टाइप का जो है बच्चों को क्रिएट किया जा रहा है कि बच्चे जो है स्वायत्त की तरफ जो है ज्यादा ध्यान दे, मतलब यानी कि स्वायत्त की अगर मैं बात करूं, इंडिपेंडेंट की टाइप जो है उनको किताबें प्रोवाइड करवाई जा रही है ताकि वो इंडिपेंडेंट जो है बन सके। तो इस तरह से उनको जो है डिपेंडेंट से इंडिपेंडेंट बनाने के लिए जो है क्या जो है आप टेक्स्ट बुक मेथड का प्रयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है लेक्चर मेथड। अब ये लेक्चर मेथड को अगर हम कहें, व्याख्यान विधि भी बोल सकते हैं आप इसे हिंदी में, क्या कहेंगे, व्याख्यान विधि ही होगी, ठीक है। जैसे मान लो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ लेक्चर मेथड की, तो जैसे मैं अभी आपको बोल रही हूँ और मैं आपको बोल भी रही हूँ, साथ में लिख भी रही हूँ, तो इस मेथड को हम जो है क्या बोल देते हैं, chalk and talk method, chalk and talk method जो है बोल देते हैं, ठीक है। इसका मतलब है कि बोलना भी और साथ में लिखना भी, है ना। तो ये बहुत ही ट्रेडिशनल मेथड है। कैसा है, ट्रेडिशनल यानी कि बड़ा ही परंपरागत जो है, यानी कि बहुत ही प्राचीन मेथड है, बहुत टाइम से ये यूज किया जा रहा है आपका लेक्चर मेथड। फिर आता है डेमोन्स्ट्रेशन मेथड। तो डेमोन्स्ट्रेशन मेथड होता है बच्चों को डेमो यानी कि प्रदर्शनात्मक जो है आप इस विधि को बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, प्रदर्शनात्मक विधि जो है आप इसे बोल सकते हैं। इसमें क्या जाता है, तो इसमें जो है बच्चों को जो है चीजों को प्रेजेंट किया जाता है। जैसे मान लो मैं यहाँ पे आपको सोलर सिस्टम पढ़ा रही हूँ,
Training is strategic and it impacts your bottom line.
सोलर सिस्टम पढ़ा रही हूँ, यहाँ पे अब मैं आपको सोलर सिस्टम में तो लेके नहीं जाऊँगी चीजों को, है ना।
Businesses need to train their customers to build loyalty, sales and partners teams to accelerate growth, and workforce to drive innovation.
तो मैं क्या करती हूँ, साथ में इमेजेस का यूज कर लेती हूँ, इमेजेस का यूज कर लेती हूँ, या फिर मैं जो है वीडियो दिखा देती हूँ बच्चों को, ताकि बच्चे जो है वीडियोस देख करके, इमेजेस देख करके जो है चीजों को समझ जाए।
What if you could use a single platform to build learning experiences for customers, partners, and employees alike? Introducing Adobe Learning Manager, a perfect enterprise ready platform that is built to scale.
उसे कहते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव मेथड, यानी कि लेक्चर भी देना साथ में चीजों को प्रेजेंट भी करना।
Make learning an experience.
उसके बाद हमारे पास आता है ट्यूटोरियल मेथड। ट्यूटोरियल मेथड की अगर हम बात करें, ट्यूटोरियल मेथड को जो है आ, इसमें दो तरह की चीजें आती है, एक होमोजेनियस और हेटेरोजेनियस की बात की जाती है। ट्यूटोरियल मेथड में अगर हम बात करें तो क्या होता है, एक होमोजेनियस है, वर्ड आपने सुन रखा होगा होमोजेनियस, एंड एक हेटेरोजेनियस। है ना। होमोजेनियस का मतलब यानी कि कोई बच्चे हैं वो सब क्या है, सेम है, ठीक है। यहाँ पे सेम की बात की जाती है, बच्चे जो है सब एक जैसे एक ही एबिलिटी के हैं, एक ही सेम एबिलिटी वाले यहाँ पे बच्चे हैं। लेकिन हेटेरोजेनियस में क्या है, डिफरेंट डिफरेंट एबिलिटी वाले जो है बच्चे जो है है। कोई सर्कल, जैसे कोई सर्कल है, कोई ट्रायंगल है, कोई आपका रेक्टेंगल है, कोई आपका स्क्वायर है, इस तरह से बच्चे क्या है अलग अलग डिफरेंट है। होमोजेनियस और हेटेरोजेनियस जो है ट्यूटोरियल मेथड में आता है। तो आप ज़्यादातर जो है यहाँ पे सेम एबिलिटी वालों को ही फोकस कर रहे हैं, किया जाता है इसमें। तो सबको जो है एक जैसा समझ के, सबकी एबिलिटी को सेम समझ के, क्लास के अंदर भी हम सोचते हैं कि सभी सेवन्थ में होंगे तो सेवन्थ के हिसाब से जो स्टैंडर्ड रखते होंगे सभी, और उनको सेपरेटली ही जो बुक्स पढ़ाई जाती हैं। तो इस तरह से हम जो है ज्यादातर होमोजेनियस में फोकस करते हैं और दो तरह के आते हैं इसमें वैसे, होमोजेनियस और हेटेरोजेनियस। तो चलिए ये टर्म भी आपको क्लियर होगी होगी कि इसका मतलब क्या होता है। उसके बाद का जो मेथड हमारे पास आता है वो आता है क्वेश्चन आंसर मेथड। तो प्रश्न पूछना है ना, तो क्वेश्चन आंसर मेथड की अगर हम बात करें तो हमारे जो सॉक्रेट्स हुए हैं, यानी कि हमारे जो सुकरात हुए हैं, सुकरात के द्वारा कहा गया कि जो भी आपने सीख रखा है आप उसको कैसे व्यक्त कर सकते हैं, आप उसे जो है क्वेश्चन आंसर्स के माध्यम से जो है व्यक्त करें। आप कैसे व्यक्त करेंगे? क्वेश्चन आंसर के माध्यम से। इन्होंने कहा कि क्वेश्चन के जरिए जो है आप अपनी चीजों को बता सकते हैं, पूछ सकते हैं, आप अपने और भी नॉलेज को इंक्रीज कर सकते हैं। फिर है डिस्कशन मेथड। तो डिस्कशन जो है वो एक ग्रुप में होती है, ओपन एंडेड क्वेश्चन होते हैं इसमें। क्या होते हैं? Open end question. Open end का क्वेश्चन का मतलब है कि इसमें कोई क्वेश्चन खत्म ही नहीं होते हैं, है ना। कभी एक पूछ रहा है, डिस्कशन कर रहे हैं, कभी दूसरा पूछ रहा है, आंसर्स दे रहे हैं, लीडरशिप रहती है इसमें। क्या रहती है? लीडरशिप। तो यहाँ पे जो है लीडरशिप भी इसमें इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले करती है। तो डिस्कशन मेथड को हम कह सकते हैं परिचर्चा विधि। परिचर्चा विधि जो है आप हिंदी में से बोल देते हैं। तो I hope आपको सेवन मेथड जो है अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। कोशिश करते हैं अगर पूरे हो जाते हैं या तो आज ही कर लेते हैं, क्यों कल के लिए रखनी है वीडियो। तो चलिए कर ही दूंगी वैसे मैं आज ही खत्म इसको, आप टेंशन मत लीजिए। आपको जो है आज ही ये कंप्लीट मैं करवा दूंगी, तो कल के लिए फिर नेक्स्ट टॉपिक ही रहेगा हमारा, या फिर आपके जो है क्वेश्चंस रहेंगे, एक दिन क्वेश्चन एक दिन जो है टॉपिक्स करके जो है हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। फिर हमारे पास आता है ह्यूरिस्टिक मेथड। ह्यूरिस्टिक मेथड की अगर मैं यहाँ पे बात करूं, हिंदी में इसे कहते हैं अन्वेषण विधि। क्या कहते हैं? अन्वेषण विधि। अन्वेषण विधि कैसी विधि होती है? अन्वेषण विधि को जो है किसने दे रखा है, सबसे पहले वो देख लेते हैं, H E, H E Armstrong ने। आर्मस्ट्रॉन्ग, ठीक है, एच ई आर्मस्ट्रॉन्ग के द्वारा जो है इस विधि को या फिर कहे कि आपकी जो ह्यूरिस्टिक मेथड है उसको दिया गया। ये कैसा मेथड होता है? इसमें जो है पहले परिकल्पना की जाती है, पहले जो है परिकल्पना की जाती है। इसका क्या मतलब है कि पहले जो है परिकल्पना मतलब यहाँ पे क्या होती है, हाई, आ, क्या कहते हैं आप उसको, हाइपोथेसिस होती है। क्या होती है? हाइपोथेसिस। मतलब मान फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताना है कि आपको जो है किसी चीज के बारे में मैं पूछ रही हूँ, जैसे कि मैं पूछ रही हूँ कि अच्छा ये पेपर क्यों एक्सटेंड हो गया जो सेवनटीन वाला था, है ना, जो अभी सेट का एग्जाम था, मैं आपको पूछ रही हूँ क्यों हो गया, तो आपने पहले लगाया कि हो सकता है, जब तक आपको पता नहीं था कि क्यों हुआ, आपने सोचा कि हो सकता है कि इलेक्शन आने वाले हैं अप्रैल मई में, तब कैंसिल हो गया होगा, है ना, या फिर आप सोच रहे होंगे कोई और पेपर होगा तब कैंसिल हो गया होगा, आपने सोचा कि हो सकता है ऐसे ही डेटा निकाल दी थी इन्होंने और एक्सटेंड कर दिया। आप क्या कर रहे हैं, पहले जो है उसके बारे में अनुमान लगा रहे हैं, कल्पना कर रहे हैं, लास्ट में जो है आप रिजल्ट तक पहुँचते हैं। इसमें पहले कल्पना की जाती है, परिकल्पना, लास्ट में रिजल्ट तक पहुँचते हैं, तो उसे कहते हैं ह्यूरिस्टिक मेथड। फिर है डिस्कवरी मेथड। तो डिस्कवरी में क्या होता है, आपके सोशल से रिलेटेड, आपके साइंटिस्ट से रिलेटेड जो है आपकी डिस्कवरी की जाती है, खोज की जाती है, ठीक है, उसके बारे में हम पढ़ते हैं। फिर है प्रोजेक्ट मेथड, वेरी इंपॉर्टेंट। तो प्रोजेक्ट मेथड को जो है किसने दे रखा है, तो ये आपका जो है आ, ये आपका दे रखा है डब्ल्यू एच किली पैट्रिक ने। किली पैट्रिक मैं लिख देती हूँ, डब्ल्यू एच किली पैट्रिक्स ने इसे दे रखा है, ठीक है। दूसरा अगर इसमें बात करें तो ये ग्रुप टाइप में होता है, ग्रुप वर्क इसमें होता है। प्रोजेक्ट मेथड में क्या करते हैं आप, ग्रुप वर्क करते हैं, ग्रुप वर्क यहाँ पे किया जाता। थोड़ा आवाज भी आप मेरी चेंज दे रख, देख रहे होंगे क्योंकि ऐसे कोल्ड वगैरह भी हो रखा था, क्योंकि वेदर यहाँ पे चेंज हो रहा है, हो सकता है कि थोड़ी साउंड में भी आपको जो है डिफरेंट साउंड जैसी महसूस हो। चलिए, तो यहाँ पे जो है प्रोजेक्ट मेथड तक हमने दस मेथड हमने देख लिए। फिर आता है, चलिए नेक्स्ट भी देख ही लेते हैं, क्यों छोड़ने ये, नहीं तो दस रह जाएँगे और फिर पूरे क्लास लेनी पड़ेगी उस पे, है ना, तो अभी करवा देती हूँ। नेक्स्ट है रोल प्ले और आपका ड्रामेटाइजेशन मेथड, यानी कि आपको या तो ड्रामा करवाया जाता है, जैसे आप नाटक आपने देखा होगा ना, नाटक टाइप में जो है आप कुछ ना, आप बुक्स में भी देखते हैं उसमें नाटक टाइप में जाते हैं, नुक्कड़ दिखाए जाते हैं, उसमें चीजें समझाई जाती है, ये रोल प्ले करके, मतलब यानी कि एक्टिंग करके, सिंपल सी बात है ना, एक्टिंग करके जो है बच्चों को करवाया जाने चीजें, वो आपके प्ले प्ले वे बोल रही हूँ, रोल प्ले हो सकता है या आपका जो है ड्रामा टाइप में आपका मेथड हो सकता है। टीचर तीन चार स्टूडेंट को खड़ा कर दे और बोले कि चलिए तुम्हारा नाम ये है, तुम्हारा ये है, चलिए लेसन पढ़िए, है ना, तो वो वैसे ही करेंगे, या स्टोरी तैयार करके समझाने की कोशिश की जाए। ब्रेन स्टॉर्मिंग है, तो ये आपको पता है कि ब्रेन स्टॉर्मिंग से रिलेटेड जो है ये चीजें आपने पढ़ रखी है पहले। प्ले वे मेथड है, जो है खेल खेल में सीखना है।
फिर है मोनेस्ट्री मेथड आपकी हाँ मोनेटेसरी मेथड तो इनके बारे में भी आपने पढ़ रखा होगा बीएड में, है ना? तो बिल्कुल इजी इजी है, कोई टफ नहीं है। तो मैं चाहती हूँ कि इस पे जो है आगे कोई वीडियो जो है अलग से बनाने का कोई वो नहीं है, तुक नहीं बनता है, क्योंकि सिर्फ़ सिंपल से है और बिल्कुल थोड़े से, ठीक है? इंडक्टिव आपने पढ़ रखा, डिडक्टिव आपने पढ़ रखा है है ना कि कैसे मेथड होते हैं, पहले एग्जांपल देना फिर समझाना, एक में पहले समझा देना फिर एग्जांपल देना। एनालिसिस सिंथेसिस यानी कि विश्लेषण करना किसी भी चीज का, उस मेथड का हम प्रयोग करते हैं। प्रॉब्लम सॉल्विंग है, बच्चे की बहुत सारी समस्याएँ होती है, आप उसको सॉल्व करते हैं, वो आपका मेथड है, एक तरीका है कि बच्चे जो है आप अगर कोई भी समस्या आ रही है तो आप उसको सॉल्व करें। उसके बाद है ड्रिल मेथड। तो ड्रिल मेथड में भी जो है आप क्या करते हैं, जैसे आप आपने सुन रखा होगा कि बच्चों को जो है हम बहुत सारी चीजें जो है खेल ही खेल में चीजों को सिखाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। किसी चीज को जो है ड्रिल करके भी जो है आप क्या कर सकते हैं, बच्चों को समझा सकते हैं। तो ये जितने भी मेथड थे दस, पहले दस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इंडक्टिव डिडक्टिव भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसे तो आप नॉर्मली ही रहता है तो ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है उसको, लेकिन जो पहले दस थे वो बहुत इंपॉर्टेंट थे, इसलिए मैंने उनको सबको एक्सप्लेन किया है आपको। अगले दस जो थे वो सिर्फ आपको बताने वाली थी मैं कि ये ये मेथड है, आप इनको एक एक बार देख लेना कि हाँ ये भी मेथड होते हैं। तो इस तरह से जो है आ, हम हमने देखा कि कुछ मेथड जो है टीचर सेंटर्ड मेथड होते हैं और कुछ मेथड जो है वो स्टूडेंट स्टूडेंट बोल सकते हैं या लर्नर सेंटर बोल सकते हैं। जैसे कि लर्नर सेंटर की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ये जो थे ना तीन मेथड, जैसे आपका ह्यूरिस्टिक मेथड या डिस्कवरी मेथड, ये जो थे ये तीनों के तीनों क्या थे आपके, ये जो थे चाइल्ड सेंटर्ड मेथड थे, यानी कि इसमें पूरी तरह से क्या किया गया था, चाइल्ड पे फोकस किया गया है इन तीन मेथड पे। तो ये वाले चाइल्ड सेंटर्ड मेथड थे। फिर हमने कहा कि कुछ कैसे होते हैं, टीचर सेंटर्ड होते हैं। जैसे मान लो अगर मैं टीचर सेंटर की यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे जैसे आपका स्टोरी टेलिंग तो सिर्फ कौन सुनाएगा, टीचर ही। टेक्स्ट बुक मेथड ये भी, लेक्चर भी, डेमोन्स्ट्रेशन भी, ट्यूटोरियल भी, है ना। यहाँ तक जो थे ये टीचर सेंटर थे। फिर ये क्वेश्चन और डिस्कशन वाला जो है ये बोथ है, टीचर भी है और स्टूडेंट भी इसमें एनरोल है। तो 10 मेथड जो है मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से आपको क्लियर करवा दिए हैं। अगले वाले जो 10 है वो आपने एक एक बार ऐसे देख लेने हैं कि क्या क्या है, कौन कौन से मेथड और भी आ जाते हैं इसमें। इसके अलावा और भी बहुत सारे मेथड होते होंगे, लेकिन जो इंपॉर्टेंट थे वो मैंने सारे के सारे करवा दिए आपको। तो अगर आप कर रहे हैं तैयारी तो हमारी ये बैच जो है लेटेस्ट बैच जो ऑफर चले हुए हैं, जैसे आपका HP PGT का जो पेपर वन है, या फिर पेपर वन आपका पीजीटी का ही नहीं बल्कि आपके और भी पेपर वन जो है, जैसे कोई सा भी आप, आप हिमाचल में एग्जाम देने वाले हैं तो आपको पता है पेपर वन होगा ही होगा, है ना, तो उसमें काम आएगा ही आएगा आपका। फिर पटवारी पुलिस का है, एचपी टेट है आपकी, चाहे मेडिकल है, नॉन मेडिकल है, आर्ट्स है या फिर एलटी है, है ना, जेबीटी है।
2024 में। फिर कमीशन है आपके, तो जो भी आपका कमीशन सब में जो है काफी ज्यादा ऑफर जो है हमारे चले हुए हैं। शिवरात्रि के जो है आप देख सकते हैं कि हमारे पास ढेर सारे ऑफर्स हैं, आप ऑफर्स में ले सकते हैं कोर्सेज को। और हमारी जो फी रहती है फुल कोर्स की फी रहती है, कोई मंथली इंस्टॉलमेंट नहीं होती है, वन टाइम पेमेंट रहती है उसमें, और बहुत ही कम फीस है। अगर आप अदर इंस्टीट्यूट के कंपैरिजन देखोगे तो बहुत ही कम फी हमारी रहती है। और इसके अलावा टेस्ट सीरीज की अगर बात करें तो टेस्ट सीरीज जो है नाइन्टी नाइन रुपीज में जो है आप B.ED Portion की ले सकते हैं, जिसमें आपको 25 टेस्ट प्रोवाइड करवाए जाएंगे, जिसमें 12 टेस्ट आपके हो चुके हैं। तो जिन्होंने अभी परचेज करनी है और नहीं की है तो कर लीजिए जल्दी से, आपको वो पिछले जो बच्चों बाकी स्टूडेंट के जो है 12 हो चुके हैं वो भी आपको मिल जाएंगे साथ में। बाकी पूरा असेस आपको मिल जाता है, 25 के 25 आपको मिलेंगे। जब आज ज्वाइन कीजिए, कल ज्वाइन कीजिए या पहले से कर रखा होगा, ठीक है। तो बहुत सारे स्टूडेंट ने, जैसे आपको पता है कि 50 प्लस स्टूडेंट ने जो है अभी तक इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर लिया है हमारे, तो आप भी जो है जल्दी से जो है इस, इसे जो है ज्वाइन कर सकते हैं। और अगला जो हमारा टॉपिक होगा, अगला टॉपिक हमारा यूनिट नंबर थ्री का लास्ट टॉपिक होगा। और बहुत सारे बच्चे कमेंट कर देते हैं कि बाकी वीडियोस कहाँ हैं, तो प्लेलिस्ट में आपको वीडियोस मिल जाती हैं, आप प्लेलिस्ट चेक कीजिए। और फिर भी कोई अगर डाउट रह जाता है तो हमारा ऑफिशियल नंबर आप देख सकते हैं, seven five nine one zero four six six double zero रहता है। और जो भी अभी coaching करना चाहता है पहले ही ज्वाइन कर लिया करो। मैं कहती हूँ कि जैसे ही बैच स्टार्ट होने हैं उसी टाइम ज्वाइन कर लिया करें, ठीक है, क्योंकि फिर नहीं तो बहुत सारी क्लासेस हो जाती है, क्योंकि हमारी रेगुलर क्लासेस होती हैं। हमारा ऐसा नहीं है अभी रिकॉर्डेड मटेरियल पहले का रखा हो और आपको प्रोवाइड करवा दे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। डेली लाइव क्लासेस होती है, डेली आपको अपडेट होता है। फिर चाहे आप जो है उसे अगर मान लो लाइव क्लास आप कोई नहीं लगा पा रहे हैं किसी वजह से, कोई कारण है आपका, तो आप उसी सेम क्लास को, लाइव क्लास को आप रिकॉर्डिंग फॉर्म में देख सकते हैं अपने टाइम के अकॉर्डिंग। तो ये सब चीजें रहती हैं। खैर चलिए कल की क्लास में मिलेंगे दोबारा से आप सभी के साथ। Thank you so much.